जय श्री राम मित्रों। मित्रों, देवी लक्ष्मी जिस घर पर वास करती है वहां कभी भी धन वैभव की कमी नहीं होती। लेकिन कुछ ऐसे कार्य होते हैं जिससे मां लक्ष्मी नाराज हो जाती है। ये कार्य धन वैभव सुख समृद्धि की आकांक्षा हर व्यक्तियों को होती है। हर व्यक्ति चाहता है कि उस पर मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहे। इसके लिए वह मां लक्ष्मी की विशेष पूजा अर्चना करता है और प्रसन्न कर उनका आशीर्वाद प्राप्त करना चाहता है। लेकिन जाने अनजाने में कुछ ऐसी गलतियां हो जाती है जिससे मां लक्ष्मी रुष्ट हो जाती है और ऐसे घर में मां वास नहीं करती। कुछ ऐसे कार्य होते हैं जो मां लक्ष्मी को पसंद नहीं है। इन कार्यों से मां लक्ष्मी नाराज हो जाती है और इससे घर पर दरिद्रता छा जाती है। इसलिए इन कर्मों को करने से बचना चाहिए। मित्रों, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में, लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लेना, क्योंकि मैं इस चैनल पर इस तरह की नई नई जानकारियां और हिंदू सनातन धर्म से जुड़ी व्रत त्योहार, पूजा पाठ और वेद पुराणों में वर्णित सिद्ध चमत्कारी मंत्रों के वीडियो रेगुलर बेस पर लेकर आता रहता हूं, जिसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप इसका लाभ प्राप्त कर सकें। मित्रों, आइए जानते हैं कि वे कौन सा कार्य है जिसे करने से मां लक्ष्मी रुष्ट हो जाती है। जिसमें पहला है उधारी का लेन देन। जरूरत पड़ने पर एक दूसरे की मदद करना अच्छी बात है, लेकिन उधारी लेने और देने वालों से मां लक्ष्मी नाराज हो जाती है और ऐसे घर पर वह कभी वास नहीं करती। खासकर शुक्रवार के दिन उधारी करना अशुभ माना जाता है। माना जाता है कि शुक्रवार के दिन उधार में दिया गया पैसा जल्दी वापस नहीं मिलता। साथ ही अगर आप इस दिन पैसा किसी से उधार लेते हैं तो आपको चुकाने में परेशानी आ सकती है। नंबर दो, बाएं हाथ से पानी पीना। बाएं हाथ से पानी पीने से घर पर धन का अभाव होने लगता है और मां लक्ष्मी नाराज हो जाती है। नारद पुराण में भी इस बात का जिक्र किया गया है कि बाएं हाथ से पानी पीना वरुण देवता का अपमान माना जाता है। नंबर तीन, स्त्री का अनादर करना। जिस घर पर स्त्री का अनादर या अपमान होता है वहां मां लक्ष्मी कभी वास नहीं करती, क्योंकि स्त्री देवी का स्वरूप होती है, इसलिए उनका सम्मान करना चाहिए। स्त्री का अनादर करने वाले व्यक्ति से मां लक्ष्मी नाराज हो जाती है, फिर चाहे व्यक्ति कितना भी धनवान क्यों न हो, उसे निर्धन होने में समय नहीं लगता।
नंबर चार, उत्तर दिशा में न रखे कचरा। उत्तर दिशा को धन के देवता कुबेर और मां लक्ष्मी का स्थान माना जाता है। साथ ही इस स्थान को मातृ स्थान कहा जाता है। इसलिए उत्तर दिशा में कूड़ा कचरा रखने पर सुख समृद्धि और धन में कमी आने लगती है। मित्रों, इन छोटी छोटी बातों को ध्यान में रखा जाए और इन बातों को ध्यान में रख करके, इन बातों को समझ करके अपने जीवन में इसको अमल किया जाए तो निश्चित रूप से माता रानी की कृपा आपके ऊपर बनेगी, माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बनेगी और आपके जीवन में सुख, शांति, समृद्धि, जस कीर्ति, मान सम्मान की प्राप्ति होगी। धन्यवाद।